Hello everyone, welcome back to Medicolozy Nursing Services. आप सभी साथियों का आपके अपने YouTube channel Medicolozy Nursing Services में फिर से स्वागत है। सो फ्रेंड्स, जो बच्चे यहाँ पे aiims को क्वालिफाई कर चुके हैं उन लोगों के लिए एक बेहतरीन इन्फॉर्मेशन रहने वाला है और I think आप सभी लोगों को ये इन्फॉर्मेशन पता हो गया होगा, बट फिर भी मैं मेरे Medicolozy Nursing Services के यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सभी लोगों को बता देना चाहता हूँ कि जो बच्चे AIIMS Norcet को क्वालिफाई कर लिए हैं उनके लिए ऐसे तीन स्टेप क्या-क्या हैं जिनको आगे आपको कैरी फॉरवर्ड करना है यदि आप लोगों को स्टेप सेकंड और mains का एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए बैठना होगा। तो, तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा, हम कंप्लीट जानकारी वीडियो के माध्यम से कवर करने वाले हैं, तो बिल्कुल वीडियो में बने रहिएगा, हर एक जानकारी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो स्टूडेंट्स, जो बच्चे क्वालिफाई किए हैं उनको सबसे पहले ये तीन काम करना होगा। तो मैं बता देता हूँ, सबसे फर्स्ट वन काम क्या है कि जिन बच्चों का भी यहाँ पे लिस्ट में नाम है, जो रिजल्ट आया है और उस पीडीएफ के अंदर यदि आपका नाम आ रहा है, that means कि आप क्या है कि क्वालिफाई हो चुके हो, ठीक है। भले ही आपके कितने भी परसेंटाइल आए हैं वो मैटर नहीं करता है, बट आपका ओनली क्या है लिस्ट में नाम और रोल नंबर आपका होना चाहिए, ठीक है। तो वही यहाँ पे मैटर करने वाला है। तो सबसे पहले क्या करना है कि 23 तारीख से लेकर तो 25 तारीख के बीच में आप सभी लोगों को आपके एग्जामिनेशन सिटी के लिए आपको चूज़ करना है, ठीक है। आपका सिटी चूज़ करना है। मान लीजिए जैसे आपका एमपी में है तो एमपी वाले बच्चों के लिए ओनली भोपाल ही एक ऐसा यहाँ पे सिटी दिया गया है जिसमें वो लोग कर सकते हैं, अदरवाइज़ कहीं भी ऐसा सिटी नहीं है कि आप कर पाओगे, ठीक है। तो जितने भी भोपाल वाले बच्चे हैं या मध्य प्रदेश वाले बच्चे हैं वो ओनली भोपाल को ही सिलेक्ट कर दीजिएगा, इसके पास अलग ऑप्शन नहीं दिखेगा, ठीक है। भोपाल के बाद यदि आप करना चाहे तो आप नागपुर या महाराष्ट्र कर सकते हो, ये नियर पड़ेगा, ठीक है। बाकी स-, जितने भी बच्चे हैं अलग-अलग स्टेट या अलग-अलग राज्य के या अलग-अलग, अ, उसके हैं तो वो लोग अपने हिसाब से अपनी नियर बाई हिसाब के अपनी चॉइस फिलिंग को कर दीजिएगा, ठीक है। इसी बेसिस पे क्या होगा कि आपका एग्ज़ाम यहाँ पे कंडक्ट करवाया जाएगा, ठीक है। तो जिन बच्चों का भी नाम लिस्ट में है वो इमीडिएटली ये एक्शन कर लीजिएगा और किसी को भी यदि चॉइस फिलिंग करवाना है तो वो हमसे संपर्क कर सकता है, हम उनका choice filling free of cost में कर देंगे, विदाउट नो पे किसी भी प्रकार का कोई चार्जेस आप सभी लोगों से नहीं लिया जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आप लोगों के लिए कि जो फर्स्ट चीज़ है आपको क्या करना है कि ऐसा ना हो कि एक्साइटमेंट में आप लोगों का लिस्ट में ना हो और आप ये चीज़ें करना भूल जाओ, तो ये चीज़ें आप लोगों के लिए क्या है कि बहुत ही हार्मफुल हो सकता है, ठीक है। सेकंड क्या है, सेकंड अपडेट ये है स्टूडेंट्स जी, जैसे आपने लिस्ट देखा होगा, ठीक है, तो उसमें आप लोगों ने देखा होगा कि जो सबसे नीचे पीडीएफ है उसमें आपने देखा होगा कि कुछ यहाँ पे मेंशन करके रखा, ठीक है। तो मेंशन यही है कि आपका 26 तारीख से 30 तारीख के बीच में आप लोगों को क्या है aiims का प्रेफरेंस पूछा जाएगा कि आप कौन से aiims में करना चाहते हो, ठीक है। तो वहाँ पे आपको क्या करना है कि aiims का चॉइस फिलिंग करना है, ठीक है। तो वो चीज़ भी ध्यान रखिएगा, वो भी अपडेट मैं आपको आने वाले अपकमिंग वीडियोस में बता दूंगा, ठीक है। तो उससे क्या है कि आप जैसे ही यहाँ पे चॉइस फिलिंग कर लोगे आपके एग्जामिनर सिटी का, उसके बाद आपको 26 तारीख से लेके तो 30 तारीख के बीच में आपको एग्जाम aiims के लिए आपको चूज़ करना है कि आपको कौन सा aiims चाहिए और कौन सा नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ें आप ध्यान में रखिएगा। और जो तीसरी अपडेट है हमारी, जो लास्ट वन रहने वाली है, उसमें क्या करना है, उसमें आपका एडमिट कार्ड रिलीज़ हो जाएगा। ऐसा AIIMS ने दावा किया है कि वो चार तारीख को आपका एडमिट कार्ड करेगा, यहाँ पे रिलीज़ कर देगा, ठीक है। तो इन तीनों चीज़ों को माइंड में फिट कर लीजिएगा अच्छे से, क्योंकि ऐसा ना हो कि आप ओनली स्टडी करते रह जाओ और आपको ये चीज़ पता ना हो और फिर आप एग्ज़ाम के लिए ही एलिजिबल ना हो, ठीक है। तो ये चीज़ें भी करना बहुत ज़्यादा ही आप लोगों के लिए मैंडेटरी है, कंपलसरी है कि आपको ये तीनों काम करना बहुत ही मैंडेटरी है, ठीक है। तो ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को पहुंचा दीजिएगा और किसी को भी किसी भी प्रकार का कुछ भी डाउट्स होता है रिगार्डिंग टू AIIMS या चॉइस फिलिंग करते समय या AIIMS को चूज़ करते टाइम, तो बिल्कुल हमें नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर मिल जाता है आपको, वहाँ से हमें व्हाट्सअप मैसेज कर देना है, ठीक है। कॉल वगैरह भी कर सकते हो, मैसेज भी कर सकते हो, ठीक है। किसी को कुछ भी लगता है चॉइस फिलिंग करवाना है तो बिल्कुल वो हमसे चॉइस फिलिंग भी करवा सकता है, ठीक है। तो ये अपडेट आप सभी लोगों के लिए रहने वाली है और जो बच्चे क्वालिफाई हुए हैं उन लोगों को बेली बेली कॉन्ग्रेचुलेसन, सभी को अच्छी तरीके से कॉन्ग्रेचुलेसन है, क्योंकि सब लोगों ने मेहनत किया है इसीलिए वो आज यहाँ पे सिलेक्ट हो गए हैं, ठीक है। तो जो बच्चे सेलेक्ट नहीं हुए हैं उनके लिए एक ही चीज़ है कि कहीं ना कहीं आप लोगों ने इस प्रकार की स्टडी नहीं की होगी जो AIIMS को चाहिए होती है, ठीक है। तो I hope आप डीमोटिवेट ना होइएगा। आने वाला जो Norcet है अप्रैल में, उसके लिए आप अच्छे से प्रिपरेशन करिएगा, आपके लिए वो काफ़ी कारगर साबित हो सकता है। अभी से एक टाइम शेड्यूल बना लीजिएगा कि क्या स्टडी करना है, कौन से टॉपिक्स को पढ़ना है, कौन से टॉपिक्स आपके वीक्स हैं, ठीक है, उन पे ज़्यादा फोकस करिएगा। जो याद है, जो आता है उसको नहीं पढ़ना है, ठीक है, क्योंकि वो याद है आपको, वो आप कभी नहीं भूल सकते, ठीक है। टॉपिक ऐसे पढ़ना चाहिए कि जो आपको हमेशा एग्जाम में कन्फ्यूजन क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो उन टॉपिक को बार बार रिवाइज़ करना है ताकि आपकी कन्फ्यूजन क्या हो कि दूर हो जाए, ठीक है। तो बिल्कुल सिंपल सी बात है और रिपीट रिविज़न करना है, है ना, रिवीजन बार बार करना है। यदि कोई सी चीज़ है, कोई सा एमसीक्यू है, कोई सा टॉपिक है वो आपको नहीं आता है तो उसको बार बार आप अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। सबसे बेस्ट तरीका यही है आपका कि आपको चीज़ें लॉन्ग टर्म के लिए याद रह जाए, ठीक है। तो I hope आप सारी चीज़ें समझ में समझ गए होंगे और आगे भी AIIMS रिगार्डिंग कुछ भी अपडेट आएगा आपके अपने YouTube channel Medicolozy Nursing Services द्वारा बता दिया जाएगा। तो अप टू डेट रहने के लिए चैनल को फॉलो कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे हम ऐसी ही इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाते रहेंगे। और सिंपल सी बात है, यदि आपको कुछ इशू आ रहा है, यदि आपसे चॉइस फिलिंग नहीं हो पा रही है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में नंबर है, वहाँ पे हमें मैसेज ड्रॉप कर दीजिएगा, हम आपका चॉइस फिलिंग भी कर देंगे। तो I hope आपको सारी बातें क्लियर समझ में आ गई होगी। तीनों अपडेट को ध्यान में रखना है, तभी आपसे mains के लिए एलिजिबल हो पाएंगे, ठीक है। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट के साथ, जब तक बने रहिए आपके अपने YouTube channel Medicolozy Nursing Services पे। Thank you so much guys, keep watching us और कीप स्टडी डूइंग हार्ड, ठीक है। अच्छे से करना है, हार्ड भी करना है और स्मार्टली स्टडी करना है, ठीक है। ये चीज़ें ध्यान में रखना है, ठीक है। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट के साथ, जब तक किसी को कुछ भी डाउट्स होता है तो वो पुटअप कर दीजिएगा। Thank you so much guys.